जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे MP ITI second round admission process के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट कमेंट आ रहे हैं कि sir MP ITI second round admission कब से कब तक होगा, कैसे होगा, क्या प्रोसेस रहेगी, पूरी जानकारी को हम देखेंगे वीडियो के माध्यम से। वीडियो को शेयर कर देना सभी के साथ, जैसे सभी दोस्तों को इसके बारे में जानकारी मिल सकेगी। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि MP ITI की जो सेकेंड राउंड है वो सात तारीख से स्टार्ट होने वाला। सात का मतलब है सात तारीख, यानी कि सात का मतलब क्या समझ गए, सात जुलाई, ठीक है, सात जुलाई से स्टार्ट होने वाला था। लेकिन दोस्तों अब इसका एक नया टाइम टेबल जारी कर दिया गया, यानी कि सात जुलाई को जो Merit List आने वाली थी अब वो हटा दी गई है, यानी कि अब आपकी सात जुलाई को Merit List नहीं आई। अब दोस्तों जो इसका नया टाइम टेबल है वो क्या नया टाइम टेबल है वो हम देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने इसका नया टाइम टेबल डाउनलोड कर लिया है और जैसा कि देख पा रहे हैं MP ITI second round admission process के बारे में यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है और यहाँ पर टाइम टेबल भी बता दिया गया है कि MP ITI second round admission कब से कब तक होने वाला है। तो यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि द्वितीय चयन सूची जारी करना वो आएगी नौ जुलाई को, ठीक है। अब जो आपकी सात जुलाई को Merit List आने वाली थी ना दोस्तों, अब वो सात जुलाई को ना आकर के आपकी कब आएगी, वो आपकी नौ जुलाई को जारी की जाएगी, ठीक है। जिस तरह से आपकी फर्स्ट राउंड की जारी की गई थी ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी जारी की जाएगी। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर एक चीज़, आपका Rejistration नहीं होगा, ना ही आपकी चॉइस फिलिंग होगी, ठीक है। Rejistration नहीं होगा, ना ही आपकी चॉइस फिलिंग होगी। आपका यहाँ पर जो Merit List आएगी वो डायरेक्ट आएगी। डायरेक्ट का मतलब है कि आपने जो फर्स्ट राउंड में चॉइस फिलिंग की थी उसी के बेसिक पर यहाँ पर आपकी Merit List आने वाली है। फर्स्ट राउंड में आपने जो चॉइस फिलिंग की थी उसी के बेसिक पर आएगी। और किन किन स्टूडेंट का यहाँ पर नाम आएगा वो भी सुन लीजिए। जिन स्टूडेंट का फर्स्ट राउंड में नाम नहीं आया था, जिन स्टूडेंट का फर्स्ट राउंड में नाम नहीं आया था उनका यहाँ पर नाम आएगा। साथ ही जिन स्टूडेंट ने अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई किया था, जब आपका Merit List में नाम आ गया था और उन स्टूडेंट के जब अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड हो रहे थे तो वहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे थे। जिन्होंने फर्स्ट वाला और थर्ड वाला सिलेक्ट किया है, यानी कि जहाँ पर लिखा गया था अपग्रेडेशन करना चाहते हैं, तो जिन स्टूडेंट ने अपग्रेडेशन के लिए हाँ किया है केवल और उनका नाम आएगा, और जिनका यहाँ पर फर्स्ट राउंड में नाम नहीं आया था केवल उनका नाम आएगा और किसी का भी यहाँ पर नाम नहीं आएगा, ठीक है। इसके बाद में आपकी Merit List आने के बाद में आपको क्या करना है, आपका अगर मनपसंद का कॉलेज मिल जाता है, आप चाहते हैं कि आपको उस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो उस अलॉटमेंट लेटर को डाउनलोड करना। डाउनलोड करने के बाद में आपको अपने क्या करना है, दस तारीख से लेकर बारह तारीख के बीच में जो भी आपका कॉलेज है उस कॉलेज में जाना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना, ठीक है। जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद में आपको अपनी MP ITI या एमपी ऑनलाइन वेबसाइट पर आना है। इसके बाद में आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और आप अपना पासवर्ड से लॉगिन करना और वहाँ पर फीस सबमिट करने का ऑप्शन आएगा तो आप अपनी फीस को सबमिट कर देना। बारह तारीख तक ये काम करना है। यहाँ पर आपका कोई भी ना तो नया Rejistration करना है, ना ही आपको नई चॉइस फिलिंग करनी है। केवल और केवल जो आपकी Merit List आएगी डायरेक्ट आनी है, आपको कोई भी काम यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है। द्वितीय चयन सूची जारी की जाएगी अपग्रेडेशन के साथ में, और उन्हीं स्टूडेंट का नाम आएगा जिन्होंने फर्स्ट राउंड के में अपग्रेडेशन किया है और साथ ही फर्स्ट राउंड में जिनका नाम नहीं आया है। यहाँ पर ना तो रजिस्ट्रेशन होगा, ना ही किसी भी प्रकार का चॉइस फिलिंग होगा। सारी जानकारी समझ में आ गई होगी आपको। वीडियो को शेयर कर देना है। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।